तीन सो रुबे दो एंटिवारस खरीदो आपको यूट्यूब चैनल किसी का वाग भी हक नहीं कर सकता अब एक घंटा मेरा गाइस अभी रुको रुको अब अब अपने मोबाइल को ही सिक्योरिटी की बना सकते हो यानि कि हैकर के पास आपका मोबाइल होना चाहिए उसके आस पास होना चाहिए तो भी वह आपके अकाउंट को हैक कर सकता है बहुत ही तगड़ी सिक्योरिटी की लगा सकते हो यह वीडियो को एड दक देखते रहना दूसरों की तरह नहीं बताऊंगा एंटिवरस करीदो यह करो वह करो ओटीपी वाला सिस्टम भी नहीं है ओटीपी सबसे अलग पूरे यूटुब पे कूल टेक सबसे पहली वीडियो यह दिखते रहना चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इन्स刁दilot प्रिवाइड दुन निर्टारिफोज। चलो आप हम मैं आपको directly सिखाता हूँ गैस देखो पहले मैं आपको थोड़ा से explain कर दू antivirus किसलिए यूज होता है देखो बहिए antivirus किसलिए यूज होता है आप एक apple का phone चला रहे हो आप एक android phone चला रहे हो आपके पास iOS Mac है उन तीनों चीजों के अंदर antivirus का यूज जाद नहीं किया जाता देखो भाईया एक Chrome browser होता है जो हम browse करते हैं जिसमें हम चीजे खोलते हैं Chrome browser में क्या होता है हम जैसे कोई भी गलत website open कर रहे होते हैं तो Chrome browser हमें पहले ही बता देता है कि यह website cookies आप से accept कर रही है यह website थोड़ी dangerous है तो हमें अपने mobile के अंदर antivirus install करनी की जरूती नहीं पड़ती है क्योंकि antivirus जो होता है वो virus की file को detect करने के लिए होता है और phone के अंदर virus की file run ही नहीं करती है virus की जो file है वो सिरफ run करती है Windows के अंदर विंडोस की अंदर आप antivirus install कर सकते हो वो आपके लिए better रहेगा ऐसा कभी नहीं होता antivirus आपका channel hack होगा यह होगा वो होगा सबसे पहली clarification यह अब मैं आपको computer पर चल के सबसे पहले यह clarify कर देता हूँ कि यह system क्या है वीडियो पूरी देखो या ना देखो मुझे सबसे अलग बताना है चलो computer screen पर गाइस देखो अब क्या करना है इस वीडियो के description में मैंने आपको एक link दे रखी है simply आपको इस link को open करना है उससे क्या होगा आप Google के two step verification वाले page पर redirect हो जाओगे उसमें क्या करना है आपका Gmail account आ जाएगा आपको directly अपना password फिल करना है बस password फिल करते ही आपका क्या होगा वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ आपका एक page खुल जाएगा two step verification का यहीं पर यह security key है देखो आप directly इस वीडियो को समझते रहना देखो एक हो mobile बन जाएगा उस key को आपको लगाना पड़ता था तभी आप sign in कर पाओगे अब उसी key की तरह है आपका mobile बन जाएगा आपका mobile आसपस होना चाहिए तभी आपके YouTube account में कोई login कर पाएगा समझे इस बात को यह किसी ने नहीं बताहिए देखो क्या है यहाँ पर आप इस security key पर आपको क्या करना है add security key करना है अब देखो मेरा YouTube का account है वो दो mobile के अंदर sign in हुआ पड़ा है sign in है आपके account से वो यहाँ पर show कर जाएंगे आप जो भी device को चाहो आप अप्रूव कर सकते हो कि हाँ यह device को हमें security key बनाना है Hong Kong Singapore वगयरा वगयरा country से होते हैं मतलब उसको password पता चल भी जाएगा और आपने गलती से प्रोमोंट आएगा प्रोम्ट कहते है उसे आभी गया उसको अपने yes भी कर दिया तो भी आपके account में कोई sign in नहीं कर सकता मतलब कि जो भी अब अबंदा sign in कर रहा है आपका mobile आसपास होना चाहिए उस area के तो अभी वो sign in भी कर पाएगा वरना वो sign in कर ही नहीं सकता है ठीक है अब मैं आपको login क के दिखाता हूं अपने mobile से अपने laptop के अंदर मेरा mobile आसपास होगा तो भी sign in होगा वरना किसी का बाप भी इसके अंदर login नहीं कर सकता है antivirus अब एंटिवारिस की तो कोई जरूरती नहीं है पैसे क्यों खर्च करना चलो दिखाता हूं यह गाइस चलो आपको example दिखाता अब मैं आपके सामने दुबारा से login करता हूं next पर click करा अब देखना क्या magic होगा यह यहाँ पर क्या बोलता है a notification was sent to your phone to confirm it's you मतलब की मेरा mobile इस laptop के आसपास होना चाहिए security prompt आएगा अभी यहाँ पर मैं उसको yes कर दूँगा यह मेरा laptop है इसके आसपास है yes कर दूँगा वो connect करेगा देखेगा location को कि हाँ जो sign in की request आई है और जो यहाँ से request send की गई है वो आसपास ही है ना nearby 22-30 मीटर के बीच में ही है तब ही इस account में यहाँ पर sign in approve होगा वरना किसी का बाप भी इसमें sign in नहीं कर सकता just wait मैं आपको जैसे ही security prompt आता है यहाँ पर आपको करके दिखाता हूं और एक चीज और ऐसा नहीं है कि mobile भी पास होना चाहिए उस mobile का Bluetooth भी on होना चाहिए उसकी location GPS भी on होना चाहिए और इस लैप्टॉप के अंदर भी Bluetooth को on होना चाहिए समझे इस बात को Bluetooth on होना चाहिए बस connect करनी की कोई जरूरत नहीं सिरफ आपको on करना है ताकि यह जो location है वो specify कर पाए जहांसे sign in किया जा रहा है और जहांसे sign in approve की request बेजी जा रही है वो nearby ही है ठीक है अब आपको proof के साथ दि जा रहा है जब मैं yes करूंगा तभी इसमे sign in होगा वरना कोई sign in नहीं कर सकता लेकिन एक magic और दिखाता हूँ अभी आपको proof करके दिखाऊंगा मैं इस पर yes करूंगा yes it's me yes मैं click करूंगा तभी sign in होगा और अगर इसका मैं Bluetooth बंद कर दूं मोबाइल का यहां पर मैं Bluetooth बंद कर दिया Bluetooth भी ओन होना चाहिए location भी ओन होनी चाहिए और internet तो ओन होना ही चाहिए तो अभी security prompt आएगा अब आपको मैं Bluetooth ओन करके दिखाता हूँ Bluetooth ओन करूंगा directly sign in अप्रूव हो जाएगा अब मैं दुबारा से जाता हूँ अब मैं इसको यहां पर cancel करता हूँ देखो यहां आपर मैं जाओंगा इसको cancel करूंगा दुबारा से मैं यहां पर next try again पर click करूंगा और यह दुबारा से security prompt भेजेगा और मैं इसका Bluetooth भी on कर देता हूँ ठीक है यह भी रुको यहां पर एक security prompt और आजाएगी just wait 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 अगर नहीं आती तो मैं दुबारा करके दिखाऊंगा य यह नहीं होता connecting to your device यह देखो pass होना चाहिए जहां पर sign in हो रहा है जहां पर approve हो रहा है sign in approved देखो sign in approved हो गया और अब इस पर मैं click करूं don't set up ऐसी कुछ यहां पर option आ रहा है मैं पूरा नहीं दिखा सकता मेरी email id आ जाएगी और खत्रा भी बढ़ दाएगा next पर click करा और मे इस चीज को set up कर लो बहुत ही तगडी trick है यह बहुत ही तगडी चीज है मतलब hacker के पास mobile होगा तब ही sign in होगा उसके आसपास होगा उसके आसपास मधु मख्या भीन मिनाएगी तब ही वह चत्ते पर बैट भाएंगी वरना वह चत्ते पर नहीं बैट भाएंगी बस इस वी झाल बाएंगी लव यव य लव य लव यू